हेलो मित्रों, राम राम, राधे राधे। आशा करता हूँ मित्रों आप लोग ठीक होंगे, चुस्त होंगे, मस्त होंगे। और नहीं मस्त होंगे तो अपने कार पे ज़रूर लगे होंगे, क्योंकि शरीर का फिट होना ही मस्तपन नहीं होना। क्योंकि अगर आप अपने लक्ष्य पे दिन भर का अपने कार्य जो शेड्यूल आपने बनाया, अगर उस पर आप काम कर लेते हैं तब भी आपको बहुत अच्छा ही लगेगा। चलिए आइए मित्रों, आशा करते हैं कि आप लोग कॉपी पेन लेकर के ही बैठे होंगे। जैसा कि हम लोग पिछली क्लास में मित्रों, जो हमारी पिछली क्लास थी उसमें हम लोगों ने क्या बात किया था, अनुपात पर आधारित प्रश्न। हमारा लास्ट टाइप था अनुपात पर आधारित प्रश्न, जिसमें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था और शायद उसमें पाँच छः, चार पाँच छः सवाल भी कर लिए थे। आइए मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे वस्तुओं के क्रय मूल्य या विक्रय मूल्य पर आधारित प्रश्न। किसमें? वस्तुओं के क्रय मूल्य, वस्तुओं के क्रय मूल्य व विक्रय मूल्य पर आधारित प्रश्न। किसमें? वस्तुओं के क्रय मूल्य विक्रय मूल्य पर आधारित प्रश्न। अब इसमें क्वेश्चन कैसे बनता है, जैसे कि कह दे किसी वस्तु का क्रय मूल्य, किसी वस्तु का, किसी वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य, किसी वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, पाँच, पाँच है। और उसी और किसी वस्तु का क्रय मूल्य पाँच है, विक्रय मूल्य चार के बराबर है। मतलब क्या है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य पाँच हो और विक्रय मूल्य चार के बराबर है, चार के बराबर है, ऐसे क्वेश्चन माने तो इससे पूछो लाभ प्रतिशत क्या है, तो मित्रों हमारा यहाँ से हो जाएगा क्रय मूल्य बटे विक्रय मूल्य। हमारा क्रय मूल्य क्या है, चार, ये वाला इसे हो जाता है, ये वाला इसे हो जाता है मित्रों। क्रय मूल्य हमारा चार है, विक्रय मूल्य क्या है, पाँच। कितने का फायदा, एक का। कहाँ से, क्रय मूल्य सदैव हमारा मित्रों नीचे हमारा जो होगा सदैव सदैव हमारा क्रय मूल्य पर। लाभ और हानि मित्रों हम सदैव क्रय मूल्य पर दिखाते हैं। किसमें, क्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य हमारा चार है, कितने, सौ, काट दीजिए मित्रों, पच्चीस परसेंट का लाभ। यही हमारा क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न हमारे यहाँ से बनते हैं। चलिए आइए मित्रों, अब देरी ना की जाए, सर पहला क्वेश्चन लगाइए, वस्तुओं के क्रय मूल्य आधारित पर type first, first type, first type first question. चलिए क्या अच्छी बात है, first type first question. First type का फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि पचास संतरों का क्रय मूल्य चालीस संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है, उसके कहने का मतलब मित्रों ये है, पचास संतरों का क्रय मूल्य चालीस संतरों के, विक्रय मूल्य के बराबर है। क्या? चालीस संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है। पचास संतरों का क्रय मूल्य चालीस संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो मित्रों यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा? क्रय मूल्य बटे विक्रय मूल्य। यहाँ से मित्रों हमारा क्रय मूल्य बटे क्या हो जाएगा? विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य हमारा क्या हो जाएगा? चालीस, और विक्रय मूल्य हमारा मित्रों हो जाएगा पचास। तो चालीस बटे पचास, अब आज को काटिए दस चौक चालीस, दस बटे पचास। हमारा क्रय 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 मूल्य अनुपाते विक्रय मूल्य कितना आ गया? चार अनुपाते पाँच। चार अनुपाते पाँच आ गया। चार रुपए की खरीद पाँच रुपए में बेची गई मित्रों। कहने का मतलब क्या है? चार रुपए की खरीद पाँच रुपए में बेची गई। कितने रुपए का फायदा यहाँ से मित्रों हो रहा है? एक रुपए का फायदा। एक रुपए का फायदा कहाँ? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य हमारा कितना है? चार इंटू सौ परसेंट प्रतिशत लाभ निकालना। क्या लाभ प्रतिशत निकालना है मित्रों? तो एक बटे चार से काट दीजिए, कितने का हो गया? पच्चीस परसेंट का लाभ। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए, जैसे कि कई बार क्वेश्चन क्या होता है मित्रों, अगर यहाँ से आपको समझ में नहीं आया तो आप इसका दूसरा टाइप भी देख सकते हैं क्वेश्चन का। जैसे वो कह दे क्या, पचास वस्तुओं का क्रय मूल्य, क्या पचास वस्तुओं का क्रय मूल्य चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, तो यहाँ से काट दिए दस बटे पचास, दस चौक चालीस, दस चौक चालीस, तो पचास वस्तुओं का क्रय मूल्य, पचास वस्तुओं का क्रय चालीस वस्तुओं के ब्रेक विक्रय मूल्य पे आधारित है, बराबर है, तो वो उसका है प्रतिशत लाभ। क्वेश्चन में डायरेक्ट प्रतिशत लाभ पूछा है, तो लाभ कितने का लाभ? यहाँ से एक का लाभ, कहाँ से? चार से, एक बटे चार इंटू सौ, पच्चीस परसेंट का लाभ। अगर यही मित्रों कह देता प्रतिशत लाभ और हानि बताओ, दोनों चीज पूछ लेता, तो मित्रों हम यहाँ से क्या करते, हमें यहाँ हानि दिख रही थी तब हम इसको क्रय मूल्य मान लेते। अगर कह देता प्रतिशत हानि बताओ तो पाँच से कितने के यहाँ से अगर हानि, तो उसने क्या पूछा मित्रों? लाभ, लाभ पूछा है तो चार से एक का, कहाँ का लाभ? पाँच का। अगर आप इसको पलट के लिख देंगे तो एक बटे चार इंटू, चलिए आशा करता हूँ आपको यहाँ से अच्छे समझ में आ गया होगा। आइए बात करते हैं हम इसके अगले टाइप का दूसरा क्वेश्चन। सर इसका सेकंड टाइप का सेकंड क्वेश्चन लगाइए, Second question, second type, second question. मित्रों हम हम हर एक क्वेश्चन पे, हर एक टाइप के एक क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे। आपका काम प्रैक्टिस करना है, मेरा काम है उन उस क्वेश्चन में क्या क्या हो सकता है चीज़ों को बताना। आप प्रैक्टिस बुक से करिए, कहीं से भी करिए, मॉडल पेपर लाइए, सेट पेपर लाइए, आप प्रैक्टिस करिए। मेरा काम है आपको क्वेश्चन को बताना। चलिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ से मित्रों क्या बन जाता है, जैसे कहते हैं एक व्यक्ति, सर दूसरा क्वेश्चन लगा दीजिए, कह रहा है एक व्यक्ति एक रुपए की पाँच की दर से पेंसिल खरीदता है, एक रुपए में कितनी? पाँच पेंसिल। मतलब कहने का मतलब है पाँच पेंसिल का क्रय मूल्य, पाँच पेंसिल का क्रय मूल्य कितना है? एक रुपये, एक रुपये। तो एक पेंसिल का मतलब, उसके कहने का मतलब क्या है, पांच पेंसिल का क्रय मूल्य एक रुपये है, फिर तो एक पेंसिल का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा? एक बटे पाँच। क्या हो जाएगा मित्रों? एक बटे पाँच। वो कह रहा तीन पेंसिल का क्रय मूल्य, तीन पेंसिल का विक्रय मूल्य, तीन पेंसिल का विक्रय मूल्य कितना दिया है मित्रों? तीन पेंसिल का विक्रय मूल्य एक रुपये, एक रुपये। तो एक पेंसिल का विक्रय मूल्य एक बटे तीन, ये आ गया। अब क्रय मूल्य ये है, विक्रय मूल्य ये है। आइए बात करते हैं यहाँ से दोनों पे। क्रय मूल्य हमारा कितना है? एक बटे पाँच, एक बटे पाँच, और विक्रय मूल्य कितना है? एक बटे तीन। दोनों का एलसीएम क्या हो गया? पंद्रह, पाँच ऊपर ऊपर का जुड़ जाएगा दो, दो बटे पंद्रह। तो हमारा क्रय मूल्य ये है, विक्रय मूल्य ये है, दोनों के लिए दो बटे पंद्रह हो गया। आइए बात करते हैं, तो उसने क्या पूछा है, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। लाभ प्रतिशत हमारा टोटल कितना है ये? दो बटे पंद्रह। लाभ प्रतिशत कहा, क्रय मूल्य हमारा क्या है? एक बटे पाँच, एक बटे पाँच तेई पंद्रह इंटू सौ, पाँच तेई पंद्रह इंटू सौ, ये हो जाएगा दो सौ बटे तीन। तीन को दो से काटो कितना आएगा? छाछठ सही दो बटे तीन परसेंट। कितना? छाछठ सही दो बटे तीन परसेंट का लाभ। चलिए आशा करते हैं मित्रों आपको यहाँ से समझ में आया होगा। आइए बात करते हैं, ये तो इसका बेसिक था। अब आप इसमें सार्ट कैसे कर सकते हैं? सार्ट करने के इसके मित्रों कई तरीके हैं, जैसे कि अब वो कहे सार्ट कैसे कर सकते हैं, एक रुपए में पाँच, एक रुपए में तीन, अंतर कितने का? दो का। मतलब वो कह दे एक रुपए में पाँच, एक रुपए में पाँच की दर से और एक रुपए में तीन की दर से, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? कहने का मतलब हमारा उसका क्या है? लाभ प्रतिशत। तो मित्रों लाभ प्रतिशत कहाँ से पूछा है, लाभ प्रतिशत। आइए बात करते हैं। तो इसी इसमें कितना कम, एक रुपए में पाँच, एक रुपए में तीन, अंतर कितने का? दो का। दो का अंतर कहाँ से? तीन से बटे सौ, दो सौ बटे तीन, तीन से इसको काट दीजिए, छाछठ सही दो बटे तीन परसेंट का लाभ।
आशा करते हैं मित्रों आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा। चलिए ऐसे भी कर सकते हैं हम इसमें, मतलब किसी भी प्रकार से आप जा सकते हैं सार्ट करने का। आप जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे उतनी बार आप सार्ट अपने स्वयं से ढूंढ लेंगे, और जब स्वयं से ढूंढोगे, जब आप बार बार चीज़ों को हल करेंगे तो आपको चीज़ें बहुत आसान मिल जाती हैं। सर इस टाइप का तीसरा क्वेश्चन तीसरे टाइप का लगाइए। टाइप कौन सा? तीसरे टाइप का फर्स्ट क्वेश्चन या दूसरा जो भी हो सीरीज में देख लीजिए, लगाइए। वो कह रहा है एक रुपये में चार कलम खरीदता है। उसके कहने का मतलब क्या है, एक रुपये में चार कलम खरीदता है तो पचास परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए एक रुपये में कितने, आइए बात करते हैं। वो मित्रों एक रुपये में कितने नौ कलम खरीदता है तो उसे पचास परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए कितने, पचास परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए एक बटे एक्स पचास परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए। ये आइए बात करते हैं पचास त्रिक का पचास दूनी, पचास परसेंट का लाभ कमाने के लिए मित्रों बात करता है तो कितने पे बेचा जाएगा पचास परसेंट का लाभ, सॉरी यार ये पचास त्रिक का पचास दूनी तीन त्रिक का नौ, एक्स बराबर कितना छः, मतलब अगर डेढ़ सौ रुपये का वो लाभ पचास परसेंट लाभ कमाना जाए तो एक वस्तु कितने छः रुपये में बेचेगा, मतलब कितने छः रुपये में बेचेगा। आशा करता हूँ आपको मित्रों यहाँ से समझ में आया। वो कह रहा है क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, एक व्यक्ति एक रुपए में नौ कलम खरीदता है, एक रुपए में कितनी कलम खरीदा मित्रों, नौ। ये आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। एक रुपए में कितनी कलम खरीदता है, नौ रुपए यहाँ मात्रा नीचे। फिर वो कह रहा है अगर डेढ़ पर डेढ़ अगर पचास परसेंट का लाभ कमाना चाहे तो एक रुपए में कितनी वस्तु बेचे, एक रुपए में कितनी वस्तु बेचे, एक्स वस्तु मुझे अगर डेढ़ परसेंट का पचास परसेंट का लाभ कमाना चाहे तो पचास परसेंट का लाभ कहाँ से, सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का लाभ कमाना चाहिए तो पचास त्रिक का पचास दूनी तीन से काट दिए, तीन त्रिक का नौ, एक्स बराबर इसका गुणा कर दिए तीन दूनाई छः, मतलब कितने रुपए में बेचे, छः रुपए में बेचे। चलिए आशा करता हूँ यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसका अगला क्वेश्चन सर आप लगा दीजिए। आप इसको दूसरे टाइप से और मित्रों कह कर सकते हैं, दूसरे टाइप से टोटल जे, जैसे मान लीजिए सौ परसेंट हमारा क्या है क्रय मूल्य, वो कह रहा हम मान लिए टोटल सौ परसेंट हमारा क्या है क्रय मूल्य। अब सौ सौ परसेंट में कितने? एक बटे नौ। सौ रुपये, सौ परसेंट हमारा टोटल कितना क्रय मूल्य है? एक बटे नौ। हम ये हम नहीं देखेंगे, मात्रा वात्रा भी यानी एक बटे नौ है। तो फिर क्या कह रहा है? डेढ़ सौ परसेंट का लाभ कमाने के लिए डेढ़ सौ परसेंट, डेढ़ सौ परसेंट जब यहाँ से करेंगे एक बटे नौ इंटू डेढ़ सौ, ये यही करेंगे, एक बटे नौ इंटू, अरे वो सॉरी, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, ये हम यहाँ से करेंगे। आइए बात करते हैं, तो सौ परसेंट हमारा यहाँ आएगा सौ, अरे यार गुणे जल्दी जल्दी में भूल गए सौ। आइए बात करते हैं, तो ये हो जाएगा मित्रों डेढ़ सौ बटे नौ इंटू सौ, पचास त्रिक्का पचास दूनी तीन त्रिक्का, तो एक्स बराबर छः, इसका इसमें गुणा कर दीजिए, मतलब डेढ़ सौ परसेंट बराबर हमारा कितना आ गया छः। छः रुपये में अगर वो चीज़ को बेचेगा तो पचास परसेंट का लाभ कमाएगा, तभी वो डेढ़ सौ परसेंट हो रहा है ना, पचास परसेंट का लाभ। अरे सौ से पचास परसेंट का लाभ कमाने के लिए वस्तु कितने परसेंट में बेचना पड़ेगा? डेढ़ सौ परसेंट बेचने पड़ेगा। अगर डेढ़ सौ परसेंट में वस्तु को बेचेगा तो वस्तु की दर क्या होगी? छः रुपये। ये कहने का उसके मतलब मित्रों ये था। चलिए आशा करता हूँ आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा। सर अगला क्वेश्चन लगा दीजिए, आइए देखते हैं। क्या है भाई कटप्पा भाई समझ में आया ना? कापी पेन लेके बैठो ना इंजीनियर साहब। क्या है काला घोड़ा, चल नोट कर। आपको नहीं है मित्रों, ये हमारे यहाँ चार पांच मित्र आ जाते हैं शाम को, ये उन्हीं के लिए है। अब जैसे वो कह दे अगला क्वेश्चन चार चौथा टाइप, चलिए ये बात की ज़्यादा बात न की जाए। चौथा टाइप, अगला क्वेश्चन लगा दिए चौथे टाइप का। वो कह रहा है एक फेरी वाला एक रुपए में पाँच नींबू बेचकर चालीस परसेंट का लाभ कमाता है। क्या? एक रुपए में पाँच नींबू, फिर वही मित्र एक रुपए में पाँच नींबू बेचकर, एक रुपए में पाँच नींबू बेचकर चालीस परसेंट का लाभ उठाता है। पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था, लाभ प्राप्त करने के लिए उसे एक रुपए में कितने पर बेचना पड़ेगा। अब यहाँ क्या है, चालीस परसेंट लाभ उठाता है, चालीस परसेंट लाभ उठाता है, तो एक, एक रुपये खरीदने में चालीस परसेंट लाभ उठाता है, तो यहाँ चालीस ऊपर हो जाएगा, सौ यहाँ हो जाएगा। और वहाँ क्या कहता है, लाभ कमाने के लिए, तो परसेंटेज जो करते तो नीचे कर देते। आइए बात करते हैं, यहाँ से बात करिए, दो से काटिए सत्तर पचास, दो से काटिए पैंतीस पच्चीस, पाँच सते पाँच बचा, पाँच से पाँच काट दीजिए, एक्स बराबर सात। मतलब वो मित्रों चालीस परसेंट लाभ कमाने के लिए एक वस्तु को कितने पर बे-, कितने पर खरीदेगा, सात पर रुपए में खरीदेगा। अगर उसे चालीस परसेंट लाभ कमाना है तो सात रुपए में खरीदेगा। आइए आपको समझ में यहाँ से ज़रूर आ गया होगा। चलिए, कितना छोटा सा क्वेश्चन था।
आइए इस टाइप का सर अगला क्वेश्चन लगा दीजिए। अब अगर आप, आपको इसमें दूसरे टाइप में और अगर दे, देखना है, हमारे कटप्पा भाई को जल्दी रहता है, वो हरदम बोल देता है क्या कितना क्वेश्चन में वो क्या, क्या बोला है, चालीस परसेंट का लाभ, चालीस परसेंट का लाभ एक बटे पाँच, कोई हमारी वस्तु है चालीस, एक चालीस परसेंट का लाभ एक बटे, तो यहाँ से मित्रों क्या बात कर दें हम, यहाँ से कर दें एक परसेंट, एक परसेंट जब बात करेंगे तो ये आ जाएगा इतना, चालीस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। जब एक परसेंट बात करेगा यार, जब सौ परसेंट बात करता तब नीचे रह, ऊपर जाता है, ये, ये हो जाएगा मित्रों पाँच इंटू एक सौ चालीस। तो अब वो कह रहा है मित्रों इसको सौ परसेंट निकाल लीजिए, सौ परसेंट बेचने के लिए, सौ परसेंट में बेचने के लिए कितने पे बात करेगा, सौ परसेंट, सौ परसेंट तो ये हो जाए एक बटे पाँच गुणे एक सौ चालीस बटे सौ, ये हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा ये हो जाएगा मित्रों सौ बटे पाँच इंटू एक सौ चालीस, पचास दूना दो, दो से काटो, अरे बीस पंचे सौ, बीस सत्ते एक सौ चालीस, पाँच बटे सात, पाँच से पाँच काट दिए, एक बराबर सात, सौ परसेंट बराबर हमारा कितना आ गया सात। तो कहने का मतलब ये है जब सौ परसेंट हमारा टोटल सात रुपये। चलिए ये हमारा गया आंसर, होएगा आंसर। चलिए अच्छी बात अगर आपको समझ में आ गई। सर इसका अगला क्वेश्चन लगा दीजिए, पांचवा टाइप, क्या पांचवा टाइप, पांचवा टाइप आइए देखते हैं। पांचवा टाइप हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है मित्रों, चालीस बाल पेने, वो सॉरी अस्सी बाल पेन एक सौ चालीस रुपये में बेचकर एक विक्रेता तीस परसेंट की हानि हो जाती है। मतलब उसके कहने का मतलब ये है अस्सी बाल पेन, ये अस्सी बाल पेन अगर एक सौ चालीस रुपये में बेचता है तो उसे कितने तीस परसेंट की हानि एक मतलब होती है, कितने तीस परसेंट की हानि होती है। अस्सी बाल पेन एक सौ चालीस रुपये में बेचे, तीस परसेंट की हानि होती, मतलब कितने में बेचा, सत्तर परसेंट में बेचा। आइए बात करते हैं सत्तर परसेंट। तो यहाँ से मित्रों हम क्या निकाल लें, सत्तर परसेंट बराबर एक सौ चालीस बटे अस्सी, सत्तर परसेंट बराबर एक सौ चालीस बटे अस्सी। तो मित्रों यहाँ से हम निकाल लें क्या, तदनुसार उसे तीस परसेंट लाभ लेने के लिए आइए बात करते हैं। यहाँ से मित्रों हम निकाल लें एक परसेंट। जब एक परसेंट निकालेंगे तो एक सौ छियालीस बटे अस्सी इंटू सत्तर। अब वो कह रहा है एक तीस परसेंट के लाभ देने के लिए, तीस परसेंट का लाभ, एक परसेंट तीस परसेंट का लाभ मतलब एक सौ तीस, एक सौ तीस एक सौ छियालीस बटे अस्सी इंटू सत्तर इंटू एक सौ तीस, ये ये हो गया हमारा यहाँ से। आइए आप बात करते हैं, इसको काटे दो, इसको काटो चालीस, जीरो से जीरो काट दो, कितना आ गया तेरह बटे चार, तेरह बटे एक सौ तीस परसेंट बराबर तेरह बटे चार आ गया। तो अब वो यहाँ से हमारा क्या निकला, तेरह रुपए में कितनी, चार। वो कह रहा है एक सौ चार रुपए में अगर कितने प्रतिशत बाल पेन खरीदे जाते, एक सौ चार रुपए में कितने बाल पेन खरीदेगा। आइए बात करते हैं एक सौ चार रुपए में, तो तेरह बटे वो चार बटे तेरह इंटू एक सौ चार, सॉरी एक सौ चार, तेरह नैया ओ तेरह दूनी छब्बीस, तेरह उनतालीस, तेरह चौक तेरह पैंतीस अठहत्तर, तेरह सत्तर इक्यावन, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह अट्ठे एक सौ चार, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस रुपए। कहने का मतलब है वो बाल पेन कितने का बेचेगा, बत्तीस रुपए का। आपको आंसर समझ, बत्तीस का मतलब B is a correct answer. चलिए आशा करता हूँ यहाँ आप तक आपको समझ में आया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप दूसरा क्वेश्चन यहाँ से और देख लीजिए। आइए हम बात करते हैं दूसरा, जैसे कि क्या कह रहा है, अस्सी रुपए के बाल पेन, अस्सी बाल पेन एक सौ चालीस रुपये में बेचता है तो तीस परसेंट की हानि होती है, सत्तर। तो सत्तर परसेंट पर कितने का बेचा, सत्तर में एक सौ चालीस में क्या बेचा, ये बेचा मित्रों। तो एक परसेंट यहाँ से निकाल लेते हैं हम, एक परसेंट बराबर, एक परसेंट बराबर ये हमारा हो जाएगा चालीस बटे अस्सी इंटू सत्तर, ये हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब वो कह रहा है तीस परसेंट का लाभ एक सौ तीस हो जाएगा, एक सौ तीस कहाँ से, एक सौ चालीस इंटू तेरह बटे अस्सी इंटू सत्तर, ये हुआ। आइए बात करते हैं, इसको काटते हैं यहाँ से, सत्तर दूना एक सौ चालीस, चालीस आ गया, यहाँ से जीरो से जीरो काट दीजिए, क्या आ गया तेरह बटे चार। कहने का मतलब मित्रों वो आया तेरह रुपए में चार बाल पेन, कितने, तेरह रुपए में जा चार बाल पेन, तो एक सौ चार रुपए में, एक सौ चार रुपए में कितने बाल पेन, चार बटे तेरह, चार बटे तेरह इंटू एक सौ चार, ये तेरह अट्ठे एक सौ चार, आठ चौक बत्तीस, कहने का मतलब बत्तीस। एक सौ चार रुपये पे वो कितने? बत्तीस बाल पेन बेचेगा। एक सौ चार रुपये में बत्तीस बाल पेन बेचेगा। आइए बात करते हैं मित्रों अगला क्वेश्चन। चलिए इस टाइप का अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है? छठा, मतलब छठवां टाइप, छठा टाइप। आइए देखिए छठा टाइप। छठा टाइप मतलब क्वेश्चन क्या कह रहा है मित्रों, आपको छठा टाइप क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्या है छठा टाइप क्वेश्चन? वो कह रहा है एक विक्रेता दस रुपए में चार की दर से कुछ संतरे खरीदता है। दस रुपए में चार मतलब कुछ दर से संतरे खरीदता है। फिर दूसरी बार दस रुपए पाँच की दर से कुछ संतरे खरीदता है। तो मतलब खरीद रहा, क्या कर रहा है? क्रय मूल्य कर रहा है। तो मित्रों उसका हमारा क्या कर रहा है? खरीद रहा। कितने बार? दो बार खरीद रहा है। तो संयुक्त, संयुक्त क्रय मूल्य, संयुक्त क्रय मूल्य हमारा मित्रों क्या हो जाएगा? वो दो बार खरीद रहा, तो पहला क्रय मूल्य, क्रय फर्स्ट क्रय मूल्य प्लस सेकंड क्रय मूल्य, सेकंड क्रय मूल्य बटे दो, मतलब दो बार खरीद रहा है। तो फर्स्ट क्रय मूल्य सेकंड क्रय मूल्य कितने बार मित्रों खरीद रहा है? दो बार। तो वो क्या कह रहा है? दस में चार खरीद रहा है। कितने? दस में चार प्लस फिर खरीद रहा है दस में पाँच, दस में पाँच बटे दो कर दीजिए। अब मित्रों आप कुछ ना करिए, इसका एलसीएम ले लीजिए। जब आप इसका एलसीएम लेंगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा बीस। कितना? बीस। इसका क्या होगा? चार से काटोगे पाँच आ जाएगा, पाँच का इसमें गुणा कर दिए पंद्रह हम पचास प्लस जब यहाँ अभी इससे आप काटेंगे, इस पाँच से आप इस चार को काटेंगे, बीस को काटेंगे तो चार आ गया, चार दहम में चालीस बटे बीस, ये हो जाएगा दो। अब, अब मित्रों अगर यहाँ हम अगर एक, एक मान लें, क्या एक, एक लिखने से कोई अंतर नहीं पड़ेगा, ना एक करने से कोई अंतर पड़ेगा। तो अगर हम इसको एक मान लेते हैं मित्रों तो हमारा क्या हो जाएगा, ये बाहर बाहर का गुणा, इसका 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 गुणा अक्सर होता है। तो मित्रों इतना हमें ये लगाने की ज़रूरत नहीं, आपको बता दिए हैं, ये हमें करने की ज़रूरत नहीं है। हम एक मान, मान लिए और माने या ना माने इसका कोई अंतर नहीं पड़ता। तो मित्रों यहाँ से हो जाएगा हमारा नब्बे बटे चालीस, ये भाई साहब का यहाँ बीच बीच का गुणा बाहर बाहर का गुणा हो जाता है नब्बे बटे चालीस ये। तो टोटल संयुक्त हमारा क्रय मूल्य क्या हो गया, नौ बटे चार, नौ बटे चार। टोटल संयुक्त क्रय मूल्य हमारा मित्रों क्या हो गया, नौ बटे चार। तो उसमें पूछा क्या है, बीस रुपए में नौ की दर से, बीस रुपए में नौ की दर से। अब, अब मित्रों अब यहीं से पूरा खेल कितना, बीस रुपए में नौ की दर से। आइए बात करते हैं यहाँ, बीस रुपए में नौ की दर से तो कितना है, नौ बटे चार। बीस रुपए में नौ की दर से, बीस रुपए, तो रुपए कर दीजिए ऊपर, नौ की दर से ये तिर्यक गुणा कर दीजिए मित्रों, कितना तिर्यक गुणा, तो ये हमारा हो जाएगा बीस चौक अस्सी, ये हमारा हो जाएगा नौ नी इक्यासी, नौ नहीं अस्सी रुपये के खरीद इक्यासी में बेचा गया। कितने? अस्सी रुपए की खरीद इक्यासी में बेचा गया, कितना फायदा? एक का। कहाँ से? इक्यासी से बटे सौ प्रतिशत लाभ निकाल लीजिए। जब आप इसको काटेंगे तो एक आ जाएगा, इक्यासी करना में इक्यासी कितना बचा? शेष उन्नीस, उन्नीस बटे इक्यासी परसेंट, इक्यासी मतलब एक सही उन्नीस बटे इक्यासी परसेंट का मित्रों इसको लाभ होगा। क्या लाभ होगा? चलिए आशा करते हैं मित्रों आपको यहाँ तक अच्छे समझ में आया होगा। क्वेश्चन क्या पूछा है? हाँ, लाभ होगा एक से उन्नीस परसेंट, मतलब B is a correct answer. क्या? B is a correct answer. चलिए आइए देखते हैं, आपको अगर समझ में नहीं आया, थोड़ा सा लेंदी लगा होगा, चलिए आइए दोबारा इसको देखते हैं। दोबारा उसका कहने का मतलब क्या क्या था? फार्मूला आपसे बता दिया गया है, आपको उस, उसमें नहीं रखना, नहीं याद है छोड़ दीजिए। वो कह रहा है दस रुपये में चार, दस रुपये हमारा अक्सर मित्रों क्या होता है, जब ये ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो इसमें हम करते हैं रुपया ऊपर हमारी रहती है, मात्रा हरदम नीचे रहती है, तो ये हमारा होता है रुपये और मित्रों ये हमारी होती है मात्रा। ये एक बार लिख दिए हैं, इसको बार बार मित्रों नहीं लिखेंगे। आइए आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। वो कह रहा है दस रुपये में चार, कितने? दस रुपये में चार। फिर दोबारा क्या कहता है, दो बार खरीदा है, दस रुपये में कितने? पाँच का खरीदा, दो बार खरीदा दो से कर दीजिए, तीन बार खरीदे तीन का, चलिए आपको ये समझ में आ गया। तो यहाँ से हम टोटल क्या निकालने हैं, उसका क्रय मूल्य, क्या? संयुक्त क्रय मूल्य, संयुक्त क्रय मूल्य निकाल लें। संयुक्त क्रय मूल्य निकालेंगे तो मित्रों इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, बीस बटे दो। जब इसको काटे, बीस को चार से काटेंगे तो पाँच पंद्रह हम पचास प्लस चार से काटे चार पंचे पाँच पन दस चौक चालीस, चालीस आ गए। अब, अब मित्रों यहाँ से क्या कर सकते हैं, ये हो जाएगा नब्बे बटे इसका इसमें गुणा हो जाएगा चालीस, चालीस तो ये हमारा कितना आ गया नौ बटे चार, नौ रुपये में चार। कहने का मतलब क्रय मूल्य हमारा क्या होगा, संयुक्त क्रय मूल्य नौ रुपये में चार। वो कह रहा बीस रुपये में नौ बेचा जाए, यहाँ से नौ रुपये में चार, कितना नौ रुपये में चार, तो बीस रुपये में बेचा जाए, बीस रुपये में नौ, तो मात्रा मात्रा रुपया रुपया के गुणा कर दीजिए मित्रों, क्या मात्रा मात्रा और रुपया रुपया का गुणा कर दिए तो ये हो जाएगा अस्सी बीस। अब आप कर लीजिए, यहाँ ये हो जाएगा बीस चौक अस्सी, नौ नहीं इक्यासी, बीस अस्सी से कितने का फायदा, एक का, एक का कहाँ से, इक्यासी बटे सौ से। आइए बात करते हैं, ये हो गया। तो अब इसको काटेंगे तो एक सही कितना, इक्यासी करने में इक्यासी, उन्नीस सही।
इक्यासी परसेंट। ये मतलब एक सही उन्नीस बटे इक्यासी परसेंट का मित्रों क्या हो जाएगा यहाँ से लाभ। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो आप क्लास को बैक करके दोबारा देखिएगा और अपने पास आस पास पड़ोस अपने छोटे भाइयों और बहनों को भी क्लास शेयर कर दिया करिए ताकि वो लोग भी देखें। चलिए मित्रों हमारा टाइम भी हो गया है और अगली क्लास भी है, इसके बाद तुरंत रिकॉर्ड होनी है। चलिए देखते हैं, मिलते हैं मित्रों अगली क्लास में। चलते चलते आप लोगों से एक बात ये ये बोलेंगे कि आप लोग जितनी मैथ में मित्रों जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी अच्छी मैथ हो जाएगी। आप मुझसे ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो मुझसे भी अच्छी हो जाएगी। बड़ा से बड़ा टीचर यही बोलता है, बड़ा से बड़ा पढ़ाने वाला मैथ का गणितज्ञ यही बोलता है कि मैथ एक प्रैक्टिस है, आप इसको याद नहीं कर सकते, प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस आप जितनी बार करें क्वेश्चन आपके सामने आ जाएगा तो हमें करना क्या है ये याद आ जाएगा। अब हमें पता थोड़ी होता कि क्या होगा, क्वेश्चन सामने आया हम देखें ऐसे हो सकता चलो ऐसे हो सकता, नहीं फार्मूला नहीं याद आ रहा, आप ऐसे रख के लगा के निकाल लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में मित्रों, फिर तब तक आप लोगों से विदा लेते हैं। और जाते जाते एक, एक बात, बात आपसे और बोलना चाहेंगे, किसी भी चीज़ को पाने के लिए आपको मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी। और मेहनत कैसी, यहाँ का पसीना जब तक आपका एड़ी में नहीं टकराएगा तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। चलते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में मित्रों, फिर तब तक जाते जाते एक बात और बोलेंगे, अपने आसपास पड़ोस स्वच्छता का माहौल बनाए रखिए और अपने अगल बगल माता और बहनों का सम्मान करिए। कहीं भी जाइए तो माता और बहनों का सम्मान करिए। मिलते हैं कल अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।